पूरे करनाटक को सद्मे में डाल दिया था वो इतना शातिर था कि वो जानता था कि डोर एंट्री कितनी जरूरी है उसके खौफ से ही सारे लोग अपने घरों में लोहे के मजबूत दर्वाजे लगाने लगे फिर अचानक बैंगलोर शेहर बहुत ही खतरनाक दिखने लगा पुलिस जब उनके घर पर गई तब तो उनके होशी उड़ गए उसका शैतानी दिमाग हमेशा सोचता था कि यहां से निकलना कैसे है आगे क्या करना है उसने बार बार रेप और मर्डर किये पर वो किसी के भी हाथ नहीं आया पुलिस का सरदर्द भी बढ़ता चला गया पुलिस ने अपने स्टेट्मेंट में वही लिखा जिससे उनका पक्ष मजबूत हो हम सोच भी नहीं सकते हैं वो कितना शातिर था ये काम किसी राक्षस का ही लग रहा था उसका शरीर चट्टांग जैसा सक्त था ये इदा बीस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्र मुर्गा